Hey guys, welcome to Physics in Playground. अभी Physics के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि Neet के लेवल पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब Neet में कुछ टॉपिक्स हैं, छः से सात टॉपिक्स हैं जहाँ पे फोकस बहुत ज़्यादा करते हैं और बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते हैं। और उनके जो सब टॉपिक्स हैं जो इम्पोर्टेंट है, हर एक चैप्टर्स के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं, वो टॉपिक्स देखेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट बातें वो वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा। सबसे पहले है ऑप्टिक्स। ऑप्टिक्स से टोटल आपका चार क्वेश्चन आएगा और हर साल मैं बोलता हूँ कि इतना कर लो, और वही पूछा गया था 2020 में भी। पोलराइजेशन कर लेना। पहले एक बात याद रखना, Physics में अगर अच्छा स्कोर करना है, 45 क्वेश्चन में 40 क्वेश्चन करेक्ट करके आने हैं, तो आपको Jee Mains के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और Neet के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने पड़ेंगे, समझे। और उसके बाद आपको सारा नोट्स और जितने भी पीआईपी पे अपलोड है और जितने भी फार्मूलाज है, क्योंकि फार्मूलाज बेस्ड क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं, तो वो जितने भी फार्मूलाज है उन फार्मूलाज को कर लो, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑप्टिक्स में polarisation, lens, optical instrument, prism, total internal reflection, Young double slit experiment, diffraction, lens maker formulas. Total चार क्वेश्चन आएंगे, इतना जरूर करना। एक तो पोलराइजेशन से ही क्वेश्चन बनेगा, दूसरा यंग डबल स्लिट से बनेगा, तीसरा लेंस मेकर फार्मूला से बनेगा और फोर्थ नंबर में भी वो प्रिज्म हो या लेंस से वो लोग क्वेश्चन पूछेंगे। मॉडर्न Physics में छः से सात क्वेश्चन आते हैं। पीआईपी का नोट्स और previous year question more than enough है। सेमीकंडक्टर का भी वही बोलूँगा, 2018, 19, 20 में लगातार तीन साल क्वेश्चन, तीन साल लगातार क्वेश्चन नोट्स आ रहे हैं। नोट्स उठा लो, पेपर उठा लो और मैच करा लो। कब अपलोड हुआ है उसका टाइम भी देख लेना। Heat transfer, kinetic theory of gases, thermodynamics, calorimeter, ये छः क्वेश्चन देंगे और ये भी पीआईपी के नोट्स अच्छे से कर लेते हो। और जितने फार्मूला, क्योंकि फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं और जितने फार्मूलाज है उनको सही तरीका से कर लो और हर फार्मूला पे पाँच छः क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हो तो आपका हो जाएगा। कैपेसिटर एंड इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, इसमें आपको कॉन्सेप्ट अपना बिल्डअप करना पड़ेगा। जितना अच्छा आपका कॉन्सेप्ट होगा उतना ईजिली क्वेश्चन वहाँ पे सॉल्व कर पाओगे आप लोग। जो इम्पोर्टेंट है डाइपोल मोमेंट, फोर्स और गॉसेस लॉ, स्फेरिकल सरफेस पे ज़्यादा ध्यान देना, उस पर गॉसेस लॉ करके बहुत सारा कुछ दिया हुआ है, वो देख लेना। पीआईपी का नोट्स देख लेना, उसमें सारा आपका सिलेबस कवर हो जाएगा। मैग्नेटिक्स, मैग्नेटिक्स से पाँच से चार क्वेश्चन आएंगे, मे बी फाइव क्वेश्चन 2021 में आएगा। फोर्स, डाइपोल मोमेंट और जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है Jee Mains के और Neet के, वो एक बार कर लेना। और पीआईपी पे जो मैग्नेटिक्स के क्वेश्चन अपलोड है एक बार उसे देख लेना। सिक्स नंबर पे करंट इलेक्ट्रिसिटी और अल्टरनेटिंग करंट, ये भी मैंने पिछले साल भी बताया था कि ये, ये कर लो अल्टरनेटिंग करंट में, और वही पूछा गया आपसे।
पावर देख लेना, I R M S देख लेना, पोटेंशियोमीटर, गैल्वेनोमीटर और स्क्वायर मीटर ब्रिज एक करके दिया होगा, मीटर ब्रिज, वो मीटर ब्रिज को देख लेना। और करंट इलेक्ट्रिसिटी का ही ये सारा कुछ था, अल्टरनेटिंग करंट में भी बता दिया, पावर रिलेटेड क्वेश्चन देख लेना और एक बार पीआईपी के नोट्स को देख लेना। टोटल अगर ये छः टॉपिक कर लेते हो तो आपका तीस question, thirty question easily solve हो जाएंगे। जितना मैंने बोला ना उतना सिर्फ कर लो, तीस क्वेश्चन पक्का कंफर्म रखो, सॉल्व होना ही होना। मैकेनिक्स मैंने पूरा साइड रख दिया। मैकेनिक्स में Newton's law of motion, circular motion उसी में दे रखा है, work power energy plus collision, rotation, S H M and waves. S H M and waves again P I P के नोट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब मैंने अपलोड किया था तो मुझे भी नहीं लगा था कि इतने इंपॉर्टेंट होंगे, बट आफ्टर सम एग्जाम्स, कुछ एग्ज़ाम हुआ दो हज़ार अठारह और उन्नीस, तब समझ में आ गया कि हाँ ठीक है, पेपर काम का है, मेहनत काम कर रहा, समझे, और क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो इसलिए पीआईपी का नोट्स इंपॉर्टेंट है। Newton's law of motion, work power energy, rotation, जितना अच्छा आपका कॉन्सेप्ट होगा उतने ईजिली क्वेश्चन सॉल्व होंगे आपसे। न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन का मैंने क्वेश्चन दे रखा है, क्वेश्चन सॉल्व भी करवाया है, उसे एक बार कर लेना। वर्क पावर एनर्जी पे मैंने मिनिमम फोर्टी क्वेश्चन सॉल्व करवा रखे हैं, कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो क्वेश्चन को एक बार सॉल्व कर लेना। लड्डू क्वेश्चन पूछा गया था दो हज़ार बीस में, कोलिजन से पूछा गया था सेंटर ऑफ मास, लड्डू था वो, समझे। सेंटर ऑफ मास यार X one into M one plus X two into M two divided by M one plus M two. अब इससे लड्डू क्या पूछा जा सकता है। टोटल क्वेश्चन कितने आएंगे, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन से दो, वर्क पावर एनर्जी से तीन, कोलिजन इंक्लूड है, कोलिजन से एक क्वेश्चन रहेंगे, रोटेशन से चार से दो क्वेश्चन पूछ सकते हैं, और S H M and wave से फोर क्वेश्चन, फ्लूइड से चार से दो क्वेश्चन और यूनिट डायमेंशन मेजरमेंट, ये मैं नोट्स अपलोड कर दूंगा। पीआईपी के नोट से एक क्वेश्चन बनना ही बनना है यूनिट्स डायमेंशन एंड मेजरमेंट पे। अब जो इम्पोर्टेंट बात था वो इम्पोर्टेंट बात मेन है Physics, बायोलॉजी पूरा का पूरा पीआईपी देख लेगा वो, नब्बे में से एटी फाइव क्वेश्चंस आपके पास हैं या अस्सी क्वेश्चन। बचता आपका केमिस्ट्री, केमिस्ट्री मैंने सारा करवा रखा है, फिजिकल, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक, सिर्फ और सिर्फ Physics वो मैं नहीं कर सकता हूँ, वो आपको करना पड़ेगा, क्योंकि न्यूमेरिकल वहाँ पूछे जाएंगे तो न्यूमेरिकल सॉल्व करने की अगर हैबिट होगी तभी जा करके वहाँ सॉल्व कर पाओगे, हैबिट नहीं होगा तो सॉल्व नहीं होगा, समझे। तो हैबिट थोड़ा बनाओ न्यूमेरिकल सॉल्व करने का, और जितना बता रहा हूँ उसे जा कर के पढ़ो और न्यूमेरिकल सॉल्व करो, पक्का होगा, समझे। तीस से पैंतीस क्वेश्चन एज it is आपको देखना ही यहीं से आएंगे और कॉपी पेस्ट रहेंगे। दस से पंद्रह क्वेश्चन तो प्रीवियस ईयर के कॉपी पेस्ट रहेंगे वो। So thanks and best of luck for your exam.